अब बात करता हूँ आज के असरदार उपाय की ये उपाय उन सभी बारादाशी वाले जातक लोगों के लिए है जो पाना चाहते हैं अपने कारेशित्र में सफलता है आज बारादाशी वाले लोग अपने दिन को जो खास बनाना चाहते हैं और कारेशित्र में सफलता पाना चाहते हैं उनके लिए चमतकारी उपाए बहुत अच्छा असरदार उपाए हो सकता है आपको करना यह है कि शिवलिंक बर्ग दूद या संबह हो सके तो गोमती चक्र चड़ाना चाहिए या यूं कहले कि गोमती चक्र को भगवान शिव के साथ रख करके उसकी पूजा करनी चाहिए क्योंकि शास्व कहता है कि भगवान शिव के गुरू भगवान विश्नु है और भगवान विश्नु के गुरू भगवान शिव है और ये जो गोमती चक्र होता है वो विश्नु स्वरूप माना गया है जब आप शिव और विश्नु की पूजा एक साथ करते हैं तो आपको ब पर अगर आज आप जाएंगे तो आपके जीवन में आज की दिन चलिया में जो भी किसी भी प्रकार की बादार रही है वो दूर हो जाएगी घर में सुबह बनी पहली रोटी घर से निकलते ही अगर कोई गाय दिखे तो उस रोटी पर देशी घी लगी होनी चाहिए गुड के साथ आप अपने साथ लेकर के चलिये अगर कोई भी गाय मिल जाती है तो आप उसको दे दीजे ये रोटी आप शद्दा के साथ गुव माता को खिला दे अगर आप ऐसा काम आज करते हैं तो यूं समझ दीजे कि आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा जिस भी विशेश का काम होगा की नहीं होगा मेरा बहुत बढ़िया फायदा हो सकता है ये काम होना चाहिए आप ये प्रयोग करके जाए जो मैंने आपको आज बताया इससे आपके हर प्रकार के अभिश्त निश्यत सिद्ध होंगे